Live India हर पल। झारखंड में विधानसभा चुनाव का कल पहले चरण का मतदान होना है और दूसरे चरण का मतदान जो है वो 20 तारीख को होना है। लेकिन आपको बता दें कि झारखंड की राजनीति से ये खबर है और बहुत बड़ी खबर है कि जिस तरह जयराम महतो की पार्टी झारखंड में विधानसभा चुनाव लड़ रही है, तो वहीं जयराम महतो से बगावत कर अपना पार्टी बनाए jbkss के नाम से, दोनों का नाम सेम है। लेकिन आपको इसमें बता दें कि जयराम महतो को जो है चुनाव आयोग से रजिस्ट्रेशन हो चुका है, लेकिन संजय मेहता जो हैं उनके सहयोगी, उनके करीबी, उनके दोस्त संजय मेहता का रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ। वो अपना संगठन बनाकर इस बार झारखंड विधानसभा चुनाव में 16 सीटों पर अपनी किस्मत जो है वो आजमा रहे हैं। उनकी पार्टी जो है वो चुनाव लड़ रही है। हालांकि संजय मेहता जो है वो खुद मांडू से चुनाव लड़ रहे हैं। उनके सामने जो है कांग्रेस के जेपी भाई पटेल जो है उम्मीदवार हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं। कल तक जहां लोकसभा चुनाव में दोनों साथ में लड़े थे, काफ़ी अच्छा मत दोनों को मिला था, लेकिन जीत हासिल नहीं हुआ था। लेकिन बहुत अच्छा प्रदर्शन जो है इन लोग का लोकसभा चुनाव में रहा था। लेकिन विधानसभा का चुनाव जैसे ही नज़दीक आया, दोनों की राह अलग हो गई, दोनों अलग-अलग राह पे दोनों चुनाव लड़ने लगे। और आपको बता दें कि मेरे साथ वरिष्ठ रेखा मिश्रा मेरी सहयोगी है और काफ़ी करीब से जयराम महतो की खबर को, jbkss के खबर को काफ़ी करीब से देखी है, काफ़ी प्रमुखता से दिखाई है। हम इनसे ही जानते हैं कि दोनों अब अलग-अलग चुनाव लड़ रहे हैं, इसमें नुकसान जो है वो किनको होगा, फायदा किनको होगा। रेखा जी, दोनों लोग जो लोकसभा में साथ में चुनाव लड़े, अब दोनों की राह जो है अलग-अलग है, ट्रैक एक ही है लेकिन राह अलग है।
बिल्कुल आपने सही कहा कि राह अलग है और नुकसान और फ़ायदा किसे होगा। देखिए, एक बात तो स्पष्ट है रत्नेश कि अगर ये दोनों नेता एक साथ मिल करके चुनाव लड़ते तो एक जो जीत का रास्ता था वो आसान होता, जो अभी थोड़ा टफ नज़र आ रहा है। क्योंकि आप सोचिए कि एक संगठन है, उस संगठन में कई सारे चेहरे हैं और सभी का रोल जो है वो महत्वपूर्ण होता है। अगर एक व्यक्ति खुद ये सोचे कि मैं ही सर्वे सर्वा हूँ तो ऐसा नहीं होता है। कोई भी व्यक्ति सर्वे सर्वा तब होता है जब उसके पीछे एक संगठन, एक व्यक्ति, कई व्यक्ति काम करते हैं। तो ऐसे में जो सर्वे सर्वा नेता होते हैं उन्हें सोचना चाहिए कि हमें अपने संगठन को साथ लेके चलना है। तो जब संगठन के अंदर एकजुटता होगी तो जीत का रास्ता थोड़ा आसान होता है। लेकिन अगर वो संगठन टुकड़ों टुकड़ों में अलग-अलग दलों के बीच बट जाता है तो वो जीत का रास्ता थोड़ा आसान नहीं होता, थोड़ा टफ होता है और जनता भी उसमें कंफ्यूज हो जाती है। एक बात स्पष्ट है कि संजय मेहता और अगर जयराम महतो एक साथ होते तो जीत आसानी से मिलती, क्योंकि सभी अपने आप में बड़े चेहरे हैं। संजय मेहता सिर्फ एक राजनेता नहीं है, वो पत्रकार भी रहे हैं और पत्रकारिता के माध्यम से उन्होंने जनता के मुद्दों को अक्सर उठाया ही है। पत्रकारिता के बाद jlkm के साथ जुड़ना और फिर लोकसभा का चुनाव लड़ना और हजारीबाग जैसे लोकसभा सीट पर इतना बेहतर प्रदर्शन करके जनता के बीच अपनी साख को दिखाना, ये उनकी मजबूती को दर्शाता है। और अगर अभी ये दोनों नेता साथ होते तो आप समझ सकते हैं कि साथ रहने पर जो परिणाम अभी आन, आने वाले हैं, जिस पर सबकी नज़र टिकी हुई है, हालांकि अभी तक चीज़ें स्पष्ट नहीं है, क्योंकि सोशल मीडिया पर तो जीत स्पष्ट नज़र आती है, लोकसभा में भी तीसरे नंबर पर आकर के एक वोट परसेंटेज अच्छा वो लेकर के आए थे, लेकिन विधानसभा अलग होता है, लोकसभा अलग होता है, दोनों को मर्ज नहीं किया जा सकता। लेकिन अगर वोट उस वक्त के वोट को अभी के वोट में तब्दील कर दिया जाए तो जीत साफ तौर पे नज़र भी आ रही है जयराम महतो की। लेकिन अभी कुछ भी कहना थोड़ी सी जल्दबाजी होगी, क्योंकि कल जो वोटर हैं अपने घरों से निकलेंगे, अपने मत का इस्तेमाल करेंगे और वोटिंग परसेंटेज डुमरी में किस तरीके का होता है, मांडू में किस तरीके का होता है, इस पर सबकी नज़र टिकी हुई है। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर ज़रूर रत्नेश आपको बताना चाहूँगी कि जयराम महतो एक ऐसे नेता हैं जो आंदोलन से उभर करके सामने आए हैं और यही वजह है कि इनकी लोकप्रियता इतनी ज़्यादा है, क्योंकि इन्होंने स्थानीय मुद्दों को उठाया है। और सिर्फ जयराम महतो ही नहीं, अगर हम संजय मेहता की बात करें तो कल होने वाले चुनाव से पहले उन्होंने आज एक भावुक पोस्ट शेयर किया है और उस भावुक पोस्ट में उन्होंने बताया है कि झारखंड निर्माण के 24 साल होने को हैं, लेकिन इन 24 सालों में झारखंड के लोगों को वो मान सम्मान नहीं मिला जो उन्हें मिलना चाहिए, झारखंड का वो विकास नहीं हुआ जो विकास होना चाहिए। यानी कि उन्होंने कल होने वाले चुनाव से पहले आज एक भावुक पोस्ट डाल दिया है और उस पोस्ट पर सबकी नज़र जो है वो जा रही है। अब ये पोस्ट किस ओर इशारा करता है ये तो आ, हम सब समझ रहे हैं, चूँकि जनता के बीच वो एक संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं कि कल जो चुनाव होने हैं उसमें आप अपने मत का इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करिएगा। यानी कि जो बड़ी पार्टियां हैं उन पर सबकी नज़र है, लेकिन अगर क्षेत्रीय पार्टियां भी दमखम आजमा रही हैं इस चुनाव में तो उन्हें भी एक इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए। क्योंकि इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने की वजह से कई बार जो होता है विकास के कार्य नहीं हो पाते। अब 4 से 5 बार जो नेता चुन करके आते हैं और फिर उन्हें मौका मिलता है और फिर जनता के बीच जब वो जाते हैं तो यही कहते हैं कि इस बार हम आएंगे तो ये अधूरे काम पूरे करेंगे, लेकिन अधूरे काम कभी पूरे नहीं होते। हम आएंगे तो विकास करेंगे, लेकिन विकास तो कोई चिड़िया है नहीं, जो विकास कोई चिड़िया का नाम है नहीं कि बस विकास बोल दिया और विकास हो गया। विकास को करने के लिए धरातल पर काम करना पड़ता है और हर बार मुद्दा सिर्फ ये नहीं हो सकता कि हम आएंगे तो नालियाँ बनाएंगे, हम आएंगे तो सड़कें बनाएंगे, हम आएंगे तो पानी देंगे आपको, बिजली देंगे। मुद्दा ये होना चाहिए कि हमने ये सारी चीज़ें करके दिखाया है, अब हमें और एक बार मौका मिलेगा तो ये सारी चीज़ें एक बार फिर से अच्छे तरीके से सुचारू रूप से आपके बीच चलेगी। लेकिन जो मुद्दे होते हैं नेताओं के, जो 4 से 5 बार चुनने के बाद भी जनता के बीच जाते हैं तो यही मुद्दे लेकर के जाते हैं। तो जनता को अपनी आंखें खोलने की ज़रूरत है। और जयराम महतो की पार्टी JLKM और JBKSS, ये दो ऐसी पार्टियां हैं जो इस इस चुनाव पर सबकी ध्यान आकर्षित कर रही हैं। और यही वजह है कि जयराम महतो के उम्मीदवारों को भी तोड़ दिया जा रहा है, यानी कि उन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटी मिल ही नहीं रहा है कुछ सीटों पर, यानी कि उनके उम्मीदवार ही नहीं है, गांडे में नहीं है, फिर गढ़वा में भी नहीं है, तो ये दोनों जगह उम्मीदवार ही खत्म कर दिया गया है। तो इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए था और क्यों नहीं दिया गया और उनके कार्यकर्ता या उनके प्रत्याशियों ने भी ऐसा क्यों किया, ये मंथन का विषय है और जयराम महतो के लिए ही मंथन का विषय है। कल हम कुछ खबर दिखा रहे थे अपने दर्शकों को, जहां पर जो जो मिथिलेश ठाकुर का गढ़वा जगह है, जहां से सोनू यादव जब उसमें शामिल हो गए तो उनसे जब पत्रकारों ने सवाल किया कि आपने ऐसा क्यों किया, तो उन्होंने कहा कि जयराम महतो वक्त नहीं दे रहे थे, प्रचार प्रसार करने नहीं आ रहे थे और जो लोकप्रियता हमें मिलनी चाहिए थी उनकी वजह से वो नहीं मिल पा रहा था और मिथिलेश ठाकुर का काम हमें पसंद आ रहा था। यानी कि शुरुआत में आप लोग कहते हैं कि हम क्रांतिकारी हैं और क्रांतिकारी के तौर पर हम लोग झारखंड में बदलाव चाहते हैं, लेकिन चुनाव के ऐन वक्त आप लोग अपनी ही पार्टी जिसका आप लोग निर्माण करते हैं, आंदोलन करते हैं, क्रांतिकारी खुद को कहते हैं और जा कर के अन्य पार्टियों में मिल जाते हैं। तो जनता ये सारी चीज़ें समझती है और जनता इन सारे नेताओं पर ध्यान भी रखती है और ऐसे में जनता ही अब असल फैसला करती है। क्योंकि नेता अपनी बातें कहते हैं, बयानबाजी भी करते हैं, लेकिन असल मालिक जनता ही होती है। लेकिन एक बात ज़रूर यहाँ स्पष्ट है रत्नेश कि अगर ये दोनों नेता एक साथ होते तो परिणाम और बेहतर होने के चांसेस थे। जो एक क्वेश्चन मार्क आ रहा है जयराम महतो को लेकर, वो क्वेश्चन मार्क शायद नहीं रहता।
अच्छा देखिए, एक सवाल होगा कि मांडू से जो हैं जयप्रकाश भाई पटेल भी हैं, बीजेपी भी अपनी उम्मीदवार दी हुई है, jbkss भी अपनी उम्मीदवार दी हुई है, jlkm जयराम महतो की पार्टी भी अपनी उम्मीदवार दी है, तो इसमें फ़ायदा जो है वो किन पार्टी को पहुंच रहा है, किन पार्टी को नुकसान हो रहा है, ये पहले मांडू क्या बताएंगे?
देखिए, मांडू की बात करें तो जयप्रकाश भाई पटेल जो हैं वो अपने आप में एक काफ़ी दिग्गज नेता हैं और कांग्रेस ने इस बार उन पर भरोसा जताया है। और जयप्रकाश भाई पटेल, आपको याद होगा, ये भाजपा के नेता थे और लोकसभा चुनाव में टिकट नहीं मिलने पर नाराज़ होकर ये कांग्रेस में चले गए थे। कांग्रेस पार्टी ने इन्हें हजारीबाग से टिकट भी दिया था, लेकिन चुनाव वो नहीं जीत पाए थे और बीजेपी को लोकसभा चुनाव में जीत हासिल हुई थी। मांडू से एक बार फिर से उन्हें चुनावी मैदान में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर उतारा गया है। लेकिन हमने खबर ये भी दिखाई थी कि जब विधानसभा क्षेत्र में मांडू के जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं प्रचार प्रसार के लिए जब जा रहे थे तो उनका कड़े स्तर पर विरोध हो रहा था, यानी कि जो ग्रामीण थे वो उग्र हो गए थे उन्हें देख करके और कह रहे थे कि आप चुनाव के वक्त आते हैं लेकिन पूरे पाँच साल आप गायब रहते हैं और आके कहते हैं कि हम सड़क का निर्माण कराएंगे। अगर सड़क का निर्माण कराएंगे तो फिर अभी तक सड़क का निर्माण क्यों नहीं हो पाया। अब हम अगर संजय मेहता की बात करें तो संजय मेहता खुद वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, यानी कि हजारीबाग लोकसभा के अंदर मांडू विधानसभा आता है और लोकसभा चुनाव के दौरान जो वोट संजय मेहता को मिले थे, सबसे ज़्यादा वोट मांडू विधानसभा से ही उन्हें प्राप्त हुआ था और इसी आधार पर वो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं। उस वक्त का परिणाम अगर यहाँ भी तब्दील होता है रत्नेश, तो जीत का रास्ता आसान तौर पे संजय मेहता के लिए नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ पे एक समस्या ये भी है कि उस वक्त जयराम महतो का भी साथ था, इस बार अलग-अलग है, यानी कि एक संगठन के नेता एक साथ थे लेकिन अभी वो संगठन अलग-अलग हो चुका है। तो अलग-अलग अगर हो चुका है तो जीत का रास्ता उतना आसान नहीं होगा, क्योंकि जनता भी भ्रमित है कि अगर आप एक साथ आते हैं, चुनाव लड़ते हैं और फिर आपके अंदर अंदरूनी कलह होता है और आप बिखराव कर लेते हैं।
तो क्या संजय मेहता के लिए इतना आसान होगा? भाजपा की बात करें तो भाजपा राष्ट्रीय पार्टी है और भाजपा जो है केंद्र में सत्ता में भी है और भाजपा का सिर्फ एक ही नारा है, रोटी माटी, रोटी बेटी माटी को लेकर के उनका एक प्रचार अभियान चल रहा है, एक नारा भी चल रहा है, बटेंगे तो कटेंगे। तो ये सारी चीज़ें भाजपा के नेता जो हैं वो बड़े स्तर पर कर रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल ये कह पाना कि किसका पलड़ा भारी है थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन हाँ, अगर लोकसभा चुनाव की दृष्टि से अगर मांडू विधानसभा को देखें तो संजय मेहता के लिए रास्ता आसान है, लेकिन अभी विधानसभा चुनाव है तो ये कहना थोड़ी सी जल्दबाजी हो जाएगी और इंतजार हमें तेईस नवंबर तक का करना होगा। रत्नेश।
रेखा, एक सवाल है कि जयराम महतो की बात कर ले, जयराम महतो जो हैं दो जगह से चुनाव लड़ रहे हैं, बेरमो से भी चुनाव लड़ रहे हैं, डुमरी से भी चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन उनकी सभा जो होती है या फिर बाइक रैली हो तो आप अपने कैमरा से भी उनको बाइक को आप नहीं गिन सकते हैं या फिर आदमी को नहीं गिन सकते, इतनी संख्या में भीड़ होती है। तो जयराम महतो को क्या डर रहे थे कि दो जगह से चुनाव उनको लड़ना पड़ा?
नहीं, देखिए, यहाँ पे आप ये नहीं कह सकते कि जयराम महतो को किसी तरीके का डर है जिसकी वजह से दो सीटों पर चुनाव लड़ रहे हैं। पहले भी नेता जो है बड़े पदों पर काबिज नेता वो दो सीटों से लड़ते हैं और इसके पीछे वजह यही होती है कि चूंकि बड़े नेता हैं और अगर चीज़ें स्पष्ट हैं कि हम दो जगहों से जीत हासिल कर सकते हैं तो और आसान होता है जीत का रास्ता। आपको याद होगा कल भी हमने इस पर चर्चा की थी, अगर नरेंद्र मोदी जब 2014 में लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे तो उस वक्त नरेंद्र मोदी ने गुजरात से भी चुनाव लड़ा था, वाराणसी से भी चुनाव लड़ा था, दोनों सीटों पर जीत हासिल की थी और फिर एक सीट को उन्होंने छोड़ दिया था। राहुल गांधी ने अभी के लोकसभा चुनाव में रायबरेली से लड़ा था जो उनकी माता की सीट थी और अपनी वायनाड सीट से, दोनों पर जीते, बाद में उन्होंने एक सीट छोड़ दिया। 2014 में hemant soren ने भी बरहेट से भी लड़ा था, दुमका से भी लड़ा था और फिर जो है उन्होंने भी एक सीट जीत के बाद छोड़ दी थी, यानी कि 2019 में, माफ़ करिएगा, 2019 में दोनों सीटों पर उन्होंने जीत हासिल की थी। तो नेता जो है बड़े स्तर के नेता वो लड़ते हैं जब उन्हें हार, हार यहाँ नहीं कहेंगे कि किसी तरीके का हार का डर, हाँ, लेकिन एक कॉन्फिडेंस ज़रूर होता है कि हम दो सीटें निकालेंगे। अगर जयराम महतो ये दोनों सीटों पर जीत हासिल करते हैं तो आप ये भी समझिए रत्नेश कि आगे आने वाले उपचुनाव में जब इन सीटों को एक छोड़ेंगे, वो उपचुनाव होंगे तो जीत का रास्ता स्पष्ट होगा। तो कई जगह अपनी धाक जमाने के लिए भी और जनता के बीच एक संदेश देने के लिए नेता ऐसा करते हैं और मुझे नहीं लगता कि जयराम महतो को कहीं से भी इस चीज़ का डर है कि वो हार रहे हैं, चूँकि वो कड़ी टक्कर दे रहे हैं नेताओं को। जीत और हार तो जनता ही फैसला करती है, लेकिन एक जब टफ कंपटीशन आमने सामने होता है तो वो कंपटीशन में हारने वाला भी विजयी ही कहलाता है। यानी कि लोकसभा चुनाव में जैसे हार के भी ये विजयी कहलाएं, विधानसभा चुनाव में भी अगर हार तो हार होती है तो विजयी ही कहलाएंगे। चूंकि जीत का अंतर मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा का, अगर जेएमएम इस बार फिर से डुमरी में जीतती है या कांग्रेस बेरमो में जीतती है तो बहुत ज़्यादा का अंतर होगा, चूँकि कड़ी टक्कर तो जयराम महतो ज़रूर देंगे।
चलिए रेखा, तो मेरे साथ रेखा मिश्रा थी, तमाम जानकारियां जो है हमारे दर्शक को दी। और आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव में संजय मेहता की बात करें या फिर टाइगर जयराम महतो की, दोनों लोग साथ में चुनाव लड़े थे और काफ़ी अच्छा प्रदर्शन जो था इन लोगों ने किया था। लेकिन विधानसभा चुनाव में दोनों जो हैं वो अलग-अलग होकर चुनाव लड़ रहे हैं। जयराम महतो से कहीं ना कहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा हो या फिर झारखंड भाजपा हो या फिर आजसू हो, सभी पार्टियां जो है कहीं ना कहीं डरी हुई है, सहमी हुई है। इसलिए जयराम महतो के जो प्रत्याशी हैं उनको डरा के या प्रलोभन देकर, कोई ना कोई मजबूरियां देकर उनके प्रत्याशियों को नामांकन वापस कराया गया, बाकायदा जेएमएम में शामिल कराया गया। इसलिए आपने देखा होगा कि जिस तरह से गांडे से रिजवान क्रांति का क्रांतिकारी जो थे वो वहां से चुनाव लड़ने से इनकार कर दिए, उनको टिकट जो है जेबीके से जयराम महतो की पार्टी ने दी। वहीं गढ़वा से सोनू यादव जो हैं वो भी लास्ट समय पर कहें कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, हम hemant soren की बात करें या फिर गढ़वा से मिथिलेश ठाकुर जो मंत्री हैं उनसे प्रभावित होकर चार साल साढ़े चार साल ये लोग जो थे प्रभावित नहीं हुए थे। लास्ट के दो महीना जब बचा है तो ये लोगों को hemant soren का काम जो है काफ़ी अच्छा लगा। हालांकि निर्णय जो है ये जनता करेगी और कल जो है पहले फेस्ट का चुनाव है झारखंड में जो तैंतालीस विधानसभा सीटों में होना है, उसमें एक डुमरी भी है जिससे जयराम महतो जो है खुद चुनावी मैदान में है। वहीं बात करें तो संजय मेहता जो है वो चुनावी मैदान में है। कल इन लोग के भाग्य का, किस्मत का जो फैसला है वो कल जो जनता है वो कल अपना कर देगी, तेईस तारीख को ये पता चल जाएगा। और जयराम महतो दो जगह से, फिर आपको हम बता रहे हैं, जयराम महतो दो जगह से चुनावी मैदान में, हालांकि वो पूरी तरह से कॉन्फिडेंस है कि हम दोनों विधानसभा सीट जो है वो जीत रहे हैं, लेकिन जीत का अंतर कोई भी पार्टी जीते, कोई भी प्रत्याशी जीते, निर्दलीय हो या कोई पार्टी से हो, तो जीत का जो अंतर रहेगा वो ज़्यादा नहीं होगा, तीन से चार हजार का वोटों का सिर्फ अंतर होगा। लेकिन जयराम महतो की पार्टी को लगातार जिस तरह से विधानसभा चुनाव के लास्ट समय पर झटका लगा है, लेकिन देखने वाली होगी कि जयराम महतो को जिस तरह से झटका लगा, क्या ये विधानसभा में अपना जो प्रदर्शन सोच कर आए थे वो प्रदर्शन उनका कायम रहता है या नहीं। संजय मेहता जिस सोच के साथ झारखंड का विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं, क्या वो सोच के साथ जनता जो है उनका साथ देती है या नहीं, ये तो देखने वाली बात होगी और तेईस तारीख को ये पता भी चल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद रेखा मिश्रा आप तमाम जानकारियां देने के लिए। आप देखते रहिए live India har pal। मैं रत्नेश कुमार सिन्हा, नमस्कार।